फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों कोविड-19 पॉजिटिव हुए, 7 दिनों तक होम आइसोलेशन में रहेंगे। Donald Trump, Boris Johnson, Jair Bolsonaro के बाद कोरोना पॉजिटिव होने वाले दुनिया के पांचवें बड़े नेता। रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin ने कोरोना संक्रमण को लेकर चीन का बचाव किया। पुतिन ने कहा, महामारी से लड़ने के बजाय दुनिया चीन पर निशाना साधने में लगी हुई है। कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि वो कोरोना वैक्सीन के डोज फिलहाल नहीं लेंगे। उन्होंने कहा कि जिनको ज्यादा जरूरत है पहले उन्हें वैक्सीनेट किया जाएगा। turkey में कोरोना संक्रमण के मामलों में तेजी, एक दिन में 32,000 नए मामले सामने आए, 235 पॉजिटिव मरीजों की मौत हुई। अमेरिका के फ्लोरिडा में मास वैक्सीनेशन की शुरुआत, 100 परिवारों को लगाई गई फाइजर की वैक्सीन, 21,400 वैक्सीन डोज का इंतजाम किया गया। अब घर में ही कर सकेंगे कोरोना का टेस्ट। ऑस्ट्रेलिया में होम टेस्ट किट तैयार, 20 मिनट में कोरोना का रिजल्ट सामने आएगा। और मुंबई से कोरोना पर अच्छी खबर, लोगों में डेवलप हुई हर्ड इम्यूनिटी, मौत का ग्राफ भी तेजी से गिरा, एक दिन में 10 से कम मौतें। भोपाल में स्कूल खुलते ही 10 छात्र कोरोना पॉजिटिव हुए। कोरोना पॉजिटिव स्टूडेंट के संपर्क में आने के बाद 26 बच्चों की कराई गई थी जांच। बीजेपी नेता किरीट सोमैया के बेटे नील सोमैया ने भारत बायोटेक की बनाई वैक्सीन का टीका लगवाया। वैक्सीन का दूसरा डोज 13 जनवरी को दिया जाएगा। नील सोमैया ने कहा, वैक्सीन से घबराने की जरूरत नहीं है।
न्यूज़ टॉप 9 रोज सुबह 7 बजे और शाम 7 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।